Hello friends, welcome back to my channel Bandana vlogs. कैसे हैं आप सब? मैं हूं आपकी दोस्त वंदना और मैं आपके साथ शेयर करूंगी एक रेसिपी वीडियो। हाँ, तरबूज से बना हुआ एक रेसिपी। तो इतने दिन तक आप मुझे देखते आए हो ज्वेलरी वीडियोस के साथ, तो मैं सोची तो चलो एक रेसिपी वीडियो दिया जाए। तो इसके पहले भी, ज्वेलरी के पहले भी मैं रेसिपी वीडियो दी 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 हूँ बहुत सारी। तो उसके बाद मैं सोची चलो ज्वेलरी का वीडियो दिया जाए। तो ये रेनी सीजन में ना ज्वेलरी का वीडियो को मैं ऑफ मतलब नहीं बना रही हूँ, ज्वेलरी नहीं बना रही हूँ। तो तरबूज से बना एक रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो फ्रेंड्स देख लीजिए मैं आपके साथ कैसे तरबूज की रेसिपी बनाती हूँ। तो सबसे पहले मैं ये तरबूज को ना मैं आ, मैं इसके छिलके से अलग कर रही हूँ। ये तरबूज जो आप देख रहे हो ना, बहुत ही टेस्टी था, बहुत ही ज़्यादा यम्मी और टेस्टी था, बहुत ही बड़े साइज़ का था। तो ये तो हाफ साइज़ देख रहे हो, इससे भी माने इसका डबल साइज़ था, बहुत ही यमी। मतलब इतने दिन तक मैं तरबूज खाई हूँ, लेकिन ये जो है ना बहुत ही यमी था। तो ये देखकर मुझे लगा चलो इसके छिलके से कुछ बनाया जाए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैं सबसे पहले इस तरबूज को छिलके से अलग कर रही हूँ। तो मैं चाकू की मदद से मैं ये छिलके को अलग कर कर रही हूँ। देखो, तो तरबूज की रेसिपी भी मैं बहुत देखी हूँ, बहुत लोगों ने तरबूज की रेसिपी को दिया है, किसी ने जूस बना के दिया है, किसी ने तरबूज के ऊपर मतलब तरबूज खाने से क्या होता है क्या वो भी दिया है। तो बहुत सारे मैं रेसिपी देखी हूँ। तो मैं सोची मैं भी एक रेसिपी दे देती हूँ, न्यू न्यू कुछ देती हूँ, जो मतलब एक न्यू आइटम। तो देखिए मैं क्या बना रही हूँ, तो देखने के लिए आप मेरे वीडियो पे बने रहिए। तो सबसे पहले मैं तरबूज के छिलके को छील लूँगी। तो ये तो तरबूज का छिलका ही है, लेकिन इसके जो ऊपर वाले जो भाग है ना, वो सब हरा कलर का, उसको मैं पहले छील लूँगी। तो यह देखिए मैं छिलके को छील रही हूँ। यह देखिए, तो ये पूरी तरह से ये मैं पील कर चुकी हूँ। ये देखिए तरबूज का जो छिलका है, जो ऊपर वाला जो छिलका है, उसको मैं अलग कर दी हूँ। और ये तरबूज का छिलका पूरी तरह से एकदम रेडी है। तो ये देखिए, अब मैं इसे एक एक करके इसको नए मतलब चाकू की सहायता से मैं इसे छोटे-छोटे कट कर लूँगी। तो मैं क्या बना रही हूँ तो आप देखते रहो मैं क्या बना रही हूँ। यह देखो, मैं पहले इसे कट कर लूँगी। देखो, इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लूँगी।
तो इतने दिन आप मेरे बंगाली वॉइस में वीडियो देखो, आज आज फिर मैं हिंदी में आपको वीडियो बना बना रही हूँ। तो मैं इसके पहले भी हिंदी में वीडियो बनाई हूँ, दो तीन वीडियो मेरा हिंदी में है। तो इस बार सोची चलो फिर एक बार ट्राई किया जाए। मोनेटाइजेशन के बाद मैं हिंदी वीडियो नहीं बनाई, हिंदी में वॉइस नहीं दी हूँ। तो मुझे लगा चलो तरबूज के वीडियो में ही मैं हिंदी दे देती हूँ। तो मुझे ज़रूर कमेंट्स में बताएँ कि मैं ये वीडियो में वॉइस ओवर आपको कैसा लगा। तो ये देखिए, पहले तो मैं तरबूज के छिलके को कट कर ली हूँ छोटे छोटे पीसेस भी कर ली हूँ, फिर बाकी बचे छिलके को भी मैं इस तरह से ही छोटे छोटे पीस कर लूँगी। देखो तो देखो इस तरह से मैं तरबूज के छिलके को छोटे छोटे कट कर रही हूँ। तो ये जो मैं रेसिपी बना रही हूँ इसके लिए बहुत ही छोटे छोटे पीस पीसेस की ज़रूरत है। तो ये मैं क्या बना रही हूँ तो मैं मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो मैं बोल रही हूँ ये जो मैं बना रही हूँ तरबूज की टूटी एंड फ्रूटी रेसिपी। हाँ, आप अगर आपको लगा लग रहा है कि ये क्या ये कौन सा रेसिपी है तो आप यूट्यूब पे सर्च कर सकते हो ये टूटी फ्रूटी क्या होता है। बहुत ही यमी यमी और जेलीस मतलब क्या कहते हैं कैंडी टाइप्स है। तो मैं ये तरबूज के कैंडी में कैसे बनाती हूँ तो देखते रहिए। तो मैं तरबूज के पहले छिलके को मैं छोटे छोटे पीसेस कर ली हूँ। तो इसके बाद मैं इसमें कढ़ाई में इसमें उबालने के लिए दूँगी। तो सबसे पहले इसको धोना पड़ेगा। तो हाइजीन के लिए ये तो धोआ धो धुला हुआ ही था, लेकिन मैं इसके हाइजीन के लिए पहले इसको मैं फिर इसे धो रही हूँ। ये देखिए मैंने इसे मतलब साफ पानी से मैं इसे धो लूँगी। देखिए तो इसे धोने के बाद मैं इसे उबाल लूँगी। इसे अच्छी तरह से धोना है क्योंकि इसके बन क्योंकि इस ये तो एक खाने की चीज़ है ना, तो इसको अच्छी तरह से अगर आप नहीं धोते हो तो फिर ये हेल्दी नहीं बनेगा। तो ये देखिए मैं कढ़ाई में दो कप पानी ले दे दी। फिर इस पानी में ही मैं तरबूज के कटे हुए पीसेस को भी डाल दूँगी। देखिए तरबूज के सारे कटे पीसेस को मैं एक एक करके डाल दूँगी। फिर मैं इसे उबाल आने के लिए मतलब ये उबाल उबाल आने के लिए मैं इसे ढक दूँगी, जैसे कि वो अच्छी तरह से ये बॉयल हो जाए।
तो फ्रेंड्स, मैं ढकने मैं ढकने से इसे ढक दी हूँ और इसे अच्छी तरह से उबाल आने के देखिए ये उबल चुका है। इसके बाद इसको थोड़ा सा और मतलब देख कर मतलब देखने के बाद ये कैसा मतलब आधा उबला है या फिर पूरी तरह से उबल चुका है। तो ये थोड़ा मतलब थोड़ा सा कच्चा है तो इसको मैं फिर से ढक दूँगी ताकि ये पूरी तरह से उबल जाए मतलब पूरी तरह से सीज जाए। तो देखिए ये पूरी तरह से एकदम सीज चुका है। देखिए तरबूज के पीसेस को मैं अच्छी तरह से उबाल ली हूँ। अब मैं इसे इसे छान लूँगी। मतलब ये जो स्टील का जो आप चलनी देख रहे हो ना, इसमें मैं छान लूँगी। देखिए देखिए मैं इसे स्टील के चलनी में छान रही हूँ। तो इसे मैं पूरी पूरा जो जितना भी मैं इसे उबाली हूँ, ये पूरी, पूरा को ही इसमें छान लूँगी। देखिए, इसे पूरी तरह से मैं छान ली हूँ। अब देखिए, ये वन बॉल चीनी है मतलब शुगर। तो इसके सहायता से ही ये बनेगा। ये टूटी फ्रूटी की रेसिपी में शुगर तो बनेगा ही, क्योंकि ये ज्वेली जो ये कैंडी टाइप्स होगा ना तो इसमें शुगर तो देना ही पड़ेगा। तो देखिए, मैं इसे एक कप पानी में एक कप पानी दे दी हूँ। फिर से वो ही कढ़ाई में मैं एक कप पानी दे दी हूँ और इसके बाद मैं थोड़ा सा गर्म होने के बाद मैं इसमें एक बॉल चीनी डाल दूँगी। देखिए देखिए मैं कैसे बना रही हूँ ये टूटी फ्रूटी की रेसिपी, तो आप ज़रूर देखते रहिए। तो आप भी ट्राई कर सकते हो ये टूटी फ्रूटी की रेसिपी। तो आप सोच रहे हो ये कौन सा नाम है टूटी फ्रूटी, लेकिन इसका यही नाम है टूटी एंड फ्रूटी। तो ये चीनी को मेल्ट होने में थोड़ा सा समय लग रहा है, तो फिर मैं इसे उबले हुए तरबूज के तरबूज को मतलब छिलके को जो कटे हुए पीसेस थे मैं इसमें डाल दूँगी। ये चीनी के घोल में मैं इसे डाल दूँगी। ये पूरी तरह से यह मेल्ट हो जाएगा चीनी के साथ और सोक कर लेगा। तब तक मैं इसे उबालूँगी और इसे मतलब सोक होने के लिए दूँगी। देखिए, फिर मैं इसे ढक दूँगी। देखिए, ये पूरी तरह से उबल जाए और अच्छी तरह से सोक हो जाए, इसके लिए मैं इसे पूरी तरह मतलब ढक दी हूँ। देखिए, तो देखिए ये जो है ना, ये चीनी का जो घोल है ना, बहुत ही कम हो चुका है, मतलब एकदम मतलब सोक कर चुका है और इसमें चीनी जो है पूरा मेल्ट हो चुका है। तो आप सब देखते रहिए, मैं ये टूटी फ्रूटी की रेसिपी कैसे बनाई हूँ, आप सब ज़रूर देखते रहिए। तो देखिए ये पूरी तरह से सीज भी चुका है और ये देखिए पूरी तरह से ये सीज चुका है और इसमें चीनी का जो जो आ, मतलब टेक्सचर है वो मिल मतलब मिल चुका है।
देखिए, फिर मैं इसे एक अलग बॉल में ले लूँगी। देखिए, मैं इसे अलग बॉल में इसे सर्व कर लूँगी। देखिए, इसका कलर थोड़ा मतलब येलो कलर मतलब गोल्डन कलर में आ चुका है, लाइट येलो आप बोल सकते हो या फिर गोल्डन कलर भी, लाइट गोल्डन बोल सकते हो। तो इसके लिए मैं ये टूटी फ्रूटी की जो रेसिपी होती है ना, उसमें कलरिंग होता है, मतलब blue sorry green, red and yellow. तो मैं ये ग्रीन देखिए, इस तीनों कलर से मैं ये रेसिपी मतलब ये टूटी फ्रूटी को बनाऊंगी। तो मैं दो दो चम्मच करके मैं इसमें कलर मिलाऊंगी, बाकी सबको मैं एक ही कलर रखूँगी, बस येलो कलर को, क्योंकि कलर वाले खाना जो होता है वो मतलब उतना हाई मतलब अच्छा नहीं होता है। तो मैं इसमें दो चम्मच दो चम्मच करके मैं इसमें कलर मिला रही हूँ, बाकी सब मैं ऐसे ही नॉर्मल रख दूँगी। देखिए, दो चम्मच करके मैं इसमें कलर, दो चम्मच टूटी फ्रूटी में दो दो चम्मच में टूटी फ्रूटी में कलर मिलाऊँगी। देखिए, तो सबसे पहले मैं इसमें रेड कलर डाल दूँगी। देखिए, ये देखिए, तीन कलर ली हूँ मैं इसमें, एक लाल है और एक केसरिया है और एक ग्रीन है। तो देखिए, इसमें मैं सबसे पहले मैं रेड कलर को डाल दूँगी। देखिए, टूटी फ्रूटी की रेसिपी मतलब कलरिंग होता है, तो ये इसमें मैं रेड कलर डाल दी हूँ। देखने में बड़ा यमी होता है, देखने में बहुत सुंदर होता है, खाने में तो यमी होता ही है। तो ये सब, ये कलर जो है ना, ये फूड कलर है। आप फूड कलर आप मार्केट में अवेलेबल है, आप फूड कलर मंगवा सकते हो। फूड कलर बोलोगे तो आपको मिल जाएगा, हर एक कलर आपको मिल जाएगा। तो ये है केसरिया, देखिए इसमें मैं केसरिया कलर मिला रही हूँ। देखिए, ये पूरी तरह से मैं इसे मेल्ट कर दी हूँ कलर से। इसके बाद मैं इसमें ग्रीन कलर दे रही हूँ। ग्रीन कलर मुझे थोड़ा सा पसंद नहीं है, मतलब केसरिया फिर भी ठीक है, रेड फिर भी ठीक है, लेकिन ग्रीन कलर मुझे उतना पसंद नहीं है, इसलिए मैंने बहुत ही कम यूज़ किया है ग्रीन कलर को। मुझे नहीं पसंद ग्रीन कलर का कोई भी खाना, मतलब देखकर ही मुझे कैसा लग रहा है। तो मैं सोची नहीं, इसमें थोड़ा सा कम एकदम लाइट में मिलाऊंगी, तो इसलिए मैं ग्रीन को बहुत ही कम मेल्ट की हूँ। देखिए देखिए तीनों में कलर आप मिला चुकी हूँ। ये रहा बाकी वाले जो आ, मतलब नॉर्मल जो कलर है वो टूटी फूटी रह चुके हैं। तो इसके बाद मैं एक पेपर में इसे सोक करने के लिए आ, निकाल लूँगी, जिससे पेपर में जो एक्स्ट्रा जो मतलब एक्स्ट्रा जो आपकी जो चीनी का जो रस है वो सोक कर लेगा। इसके लिए मैंने पेपर में डाल दी हूँ। देखिए, देखिए, तीनों कलर को मैं पेपर में ले रही हूँ। देखिए, मैंने तीनों कलर को पे, पेपर में ले लिया है, जिससे इसके जो आ, मतलब जो एक्स्ट्रा जो पानी है वो सोख कर ले। तो ये देखिए मेरे टूटी फ्रूटी की रेसिपी बिल्कुल तैयार, ये सोख कर चुका है। और यह देखिए कलरिंग टूटी फ्रूटी देखिए, और एक जो नॉर्मल है इसमें मैं कोई कलर नहीं मिलाई हूँ। ये एक नॉर्मल टूटी फ्रूटी है और एक कलरिंग टूटी फ्रूटी है। तो देखिए कैसा बना है मेरा ये टूटी फ्रूटी की रेसिपी, फ्रेंड्स ज़रूर बताएँ और आप घर में ज़रूर ट्राई कर सकते हो। बहुत ही मीठा मीठा सा एक कैंडी टाइप्स है ये टूटी फ्रूटी। तो ज़रूर बताएं ये मैं कैसे बनाई हूँ और मेरे कमेंट सेक्शन में आपके अच्छे अच्छे कमेंट्स को मैं सुनने के लिए आ, जो आप कैसे कमेंट कर रहे हो, क्या बोल रहे हो, मैं इसके लिए वेट करती हूँ। तो फ्रेंड्स कैसा बना है मेरा ये टूटी फ्रूटी का रेसिपी आप ज़रूर बताएं। मेरे चैनल को लाइक करें, कमेंट करें और न्यू फ्रेंड्स मेरे चैनल को सब करें। Tata, bye bye.